ओम शांति। हम सभी को ताजधारी बनना है, तिलकधारी बनना है और दिल तख्त नसीन भी बनना है। ताज भी पहनना है, तख्त पर भी बैठना है और तिलकधारी भी बनना है। तिलक हम सब जानते हैं, आत्मिक स्मृति के तिलक में जो ज़्यादा रहेंगे उन्हें राज तिलक प्राप्त होगा। ये तिलक नेचुरल रूप से हम सबको लगा हुआ हो, इसकी हमें बहुत अच्छी प्रैक्टिस करते रहना है। आत्मा की भिन्न भिन्न प्रैक्टिस जिनकी चर्चा हम अनेक बार कर चुके हैं। चमकती हुई ज्योति मस्तक में दिखाई देने लगे तीसरे नेत्र से। ताज, यहाँ का डबल ताज वहाँ का डबल ताज प्राप्त कराएगा। वहाँ के डबल ताज को हम जानते हैं, एक लाइट का प्योरिटी का ताज, दूसरा सत्ता का ताज। यहाँ हम डबल लाइट रहेंगे, आत्मिक स्वरूप में भी रहेंगे और मन को भी बहुत हल्का रखेंगे। सच्चा ज्ञानी वास्तव में वही है जो अपने मन को हर परिस्थिति में, बीमारी में, समस्याएँ, बाधाओं में हल्का रखना जानता हो। भारी तो मनुष्य फट से हो जाता है, लेकिन स्वयं को हल्का करने के लिए बाबा में विश्वास, उस पर समर्पित करने का अनुभव, सब कुछ उस पर समर्पित कर दें, बोझ उसको अर्पित कर दें और ज्ञान की कुछ पॉइंट्स का प्रयोग, जैसे भगवान हमारा साथी है, इसका बहुत अच्छा नशा हमें पावरफुल बनाएगा, हल्का करेगा, क्योंकि जो पावरफुल होंगे वही तो हल्के रह सकेंगे। कमजोर व्यक्ति का तो मन तेजी से चलने लगेगा, उसको तो डबल लाइट होने का अनुभव ही नहीं होगा। तो हम सभी इन चीजों को बढ़ाते चलें और अपने अंदर ट्रस्टीशिप को भी बहुत बढ़ाएँ। हम ट्रस्टी हैं, परिवारों में आप रहते हैं, परिवारों की जिम्मेदारी होती है, परिवारों में कोई ना कोई व्यवसाय आप करते हैं, बाबा को सब कुछ अर्पित करके ऐसा स्वीकार कर लें कि बाबा ने हमें फिर से वापस कर दिया है। मान लो धन है आपके पास, बाबा को अर्पित कर दें, है तो वो आपके पास। और ये संकल्प करें, बाबा ने स्वीकार किया हमारा धन, वापस कर दिया, अब उसके धन के हम ट्रस्टी हैं, ये हमारा नहीं है, तो उसकी आज्ञा अनुसार ही हमें धन का प्रयोग करना है। ये बहुत अच्छी फीलिंग हम रोज करते रहें। जिम्मेदारियों में भी हम ट्रस्टी हैं, गृहस्थ को चलाने में भी हम ट्रस्टी हैं, तो मन पर कोई भी ज्यादा बोझ नहीं रहेगा। और इसका परिणाम ये होगा कि बाबा भंडारे भरपूर करता ही चलेगा। हालांकि ट्रस्टीशिप काफी सूक्ष्म है, मेहनत का विषय है, क्योंकि कमाया आपने है, खिलाना भी आपको अपने बच्चों को, उनकी संभाल करनी है, फिर बाबा सब कुछ कर रहा है, इसके लिए बड़ी सूक्ष्मता चाहिए कि हमारे परिवार की पालना स्वयं भगवान कर रहा है, वही दाता है, वही सब कुछ दे रहा है। ये बहुत विश्वास के साथ यदि हमारे मन में संकल्प रहते हैं तो वो हमें ज़्यादा देने लगता है। और अगर मैंपन आ जाता है, मैंने कमाया, मैंने ये किया, तो फिर मैंपन से एक दीवार जैसी बन जाती हमारे ऊपर, जिसमें ईश्वरीय दुआएं या उसकी मदद या उसके इंट्यूशंस हम कैच नहीं कर पाते हैं। तो पूरा सप्ताह, पूरे पंद्रह दिन बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे, कम से कम संकल्प तो अपने चेंज कर ही लें। और हमें डबल ताजधारी बनना है, तो ताजधारी जो होंगे वो बहुत पावरफुल भी होंगे, बाबा के दिल तख्त नसीन भी बन जाएंगे, तब बाबा की ओर से हमें ताज तख्त और तिलक मिल जाएगा। तो बहुत अच्छे उमंग उत्साह के साथ सभी इन सभी चीजों का अभ्यास करेंगे, अनुभव करेंगे, निरंतर आगे बढ़ेंगे। ओम शांति।